बिस्मिल्लाइर्मानिर्रहीम, अस्सलामु अलेकूम, वेर्जाज आपके लिए ईद की मुनाजबत से एक और रेसिपी लेकर आई हूँ, आज मैं आपको खोई से बनने वाली गुलाब जामन बनाना सिखा रही हूँ, मैं आपको पहले भी एक रेसिपी दे चुकी हूँ, जो के मिल्क पाउडर से बनने वाली गुलाब जामन की थी, आज मैं आपको खोई से बनने वाली सिखा रही हूँ, तो यह हम लस्सा खोया से बना रहे हैं, इसे जरूर ट्राइ कीजेगा और अपने फीडबैक दीजेगा, तो इसके लिए जो इंग्रीडियंट हमको चाहिए है चलियाए सबसे पहले उन्हें नोट डाउन कर लेते हैं, गुलाब जामन के लिए सबसे पहले हमने लस्सा खोया लिया है, लस्सा खोया मिठाई वालों की दुगानों पर मिलता है, वहां से आप अराम से ले सकते हैं, कराची के अंदर दो जगे आपको बता देती हूँ, ल पाउडर से जो मैंने बनाया है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कार्ड में मिल जाएगा, तो आप वहां से देखके उसे तयार करके उससे भी गुलाब जामन बना सकते हैं, यह एक पाउ है, यानिके 250 ग्राम, इसके अंदर हम अंडा नहीं इस्तेमाल करना चाहते है, तो फिर आप इसके अंदर 2-3 टेबल स्पून दूद के इस्तेमाल करेंगे, पैन को चूले पे चड़ाएगे, हम इसके अंदर सबसे पहले 2 कप पानी के डालेंगे, अब इसके अंदर हम चीनी भी डाल देंगे, काड़बम पाउड हो जाएगी पानी के अंदर, चमज बीच में एकाथ दफ़ा चलाते रहीगा, क्योंकि कभी का बाद चीनी भी चिपक जाती है, चीनी अच्छे तरीके से डिजॉल्व हो गई है और पानी में जोश आने लगाए, अब मैं इसे मीडियम फ्लेम के उपर ही 5 मिंट अच्छे से पकाऊंगी और फिर चूला बंद कर देंगे और इसमें केवडा और लीमु का रस डालेंगे, तकरीबन इसको पकते वे शीरे को 8 मिनट हो गए, मैं इसके अंदर डाल रही हूँ, ये केवडा पोटर और इसके अंदर मैं साथ ही डाल रही हूँ, लीमु का रस, अच्छे त तोड लिया है इस तरीके से, इसके अंदर हम डालेंगे, 3 फोट कप या 6 टेबल फ्रून मैदे के, 2 चुटकी नमद, बेकिंग पाउडर, पहले इसे मिक्स कर लेते हैं, और अब हम इसके अंदर, आदा अंदा मिलाएंगे और इससे बून लेंगे, ये बिल्कुल क्रम्स के जैसा बन रहा है, हम तक्रीमान इससे 10 मिनट बूनेंगे, तो ये बिल्कुल आटी की शकल में आ जाएगा, इससे एक जगा एक खटा करने के बाद, अब हम इससे मसलेंगे कैसे, हतेली से मसल मसल के हम इससे चिकना करेंगे, कम अज़कम 10 मेंट, तो देखी मैंने एक आपको दिखाने से पहले, ओल का टेंपरेचर चेक करने के लिए, डाल के देखिए, बहुत अच्छी फ्राय हो रही है, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस तरीके से चमचा चलाएंगे, और इस ओल को रोटेट करेंगे, और फिर इसमें हम इस तर बिल्कुल बिल्कुल स्लो है, और बिल्कुल स्लो आज के उपर इनके अंदर बबल्स उटने शुरू होंगे, मैं आपको दिखाती हूँ कि इस वक्त ओल का टेंपरेचर कितना स्लो है, देखिए, बिल्कुल आइस्ता आइस्ता बबल्स उटने शुरू है, इस वक्त आपने तेल को इस तरीके से हिलाते रहना है वरना नीचे एक गोल पैज बन जाएगा जैसे कि अक्सर बनावा होता है बस आपने इस तरीके से घुमाते रहना है जिस तरफ ये जा रही है उसके इलावा हटके आपने इस तरीके से ओल को घुमाते रहना है इस सब तरफ से evenly fry होने स्टार्ट हो जाएगा। बिल्कुल ताजा fresh oil लेना है, कड़ाई ढोके इस्तेमाल करनी है, बिल्कुल इसके अंदर किसी चीज की बूनी होनी चाहिए, वरना एक गुलाब जामने जो है, फॉरन उसके अंदर उसका जायगा आजाएगा। और आपने sufficient oil लेना है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से डूबी रहे, आदी डूबी होंगी आदी निकली होंगी तो बहुत बुरा सा रंग आएगा इनके अंदर, ये देखिए, बस मैं सिर्फ oil side में से हिला रही हूँ, बिल्कुल मैंने कुलाब जामनों को हाथ ने लगा रह रहे थे वह अच्छे golden कलर के हो गए हुने मैं निकाल रही हूँ और आपने एक बैच एक ही दफ़ा में डालना है, अलग अलग नहीं डालना है देखिए, कितने अच्छे खुबसूरत रंग के हुए, इनको में निकाल के और डायरेक शीरे में डाल रही हूँ, शीरे को मैं मैंने बिल्कुल धीमी आज के उपर गरम होने रखा हुए, क्योंकि वह ठंडा हो गया था, तो नीम गरम हो जाएगा तो मैं बंद कर दूँगी, यह वाली जैसे के अब कंप्लीट हो गई है तकरीवन, तो इसके बीच में ही आपने एक और नई नहीं डाल देनी, पहले आपने नया बेच की खट्टा डालना है, और ऑईल तेज हो जाए तो चूला बंद कर दें और फिर उसके बाद आप इसके अंदर गुलाब जामने डालके चमचा उसी तरीके से चलाते नहीं और जब वो फ्लोट हो के उपर आने लगे फिर आप चूला खोलें, इस तरीके स बिल्कुल स्लो कर दूँगी और अपना अगला बेच डालूँगी, तो हमारी गुलाब जामने बहुत ही अच्छे तरीके से यह देखिए इसके अंदर भीग गई है और अब आप यह देखिए बिल्कुल आपके सामने एक दम सौफ्ट गुलाब जामन एक दम यह देखिए तो मैं आपको एक काटकी भी दिखा रही हूँ, यह देखिए, कितनी अच्छी एकदम सौफ्ट और अंदर तक से शीरे से भरी हुई, गुलाब जामन हमारी रेडी हुई है, तो हमारी बहुत ही मज़िदार और सौफ्ट गुलाब जामने बिल्कुल रेडी हैं, यह देखि तो इन्हें जरूर ट्राइ कीजेगा, तो मेरी वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजे, इन्हें लाइक कीजे, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हैं, तो मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कीजे, इसके लाबा बैल आइकॉन को भी ताकि आपको नहीं आने वाली सारी नहीं नोटिफिकेशन्स टाइम पर मिल सकें, मेरा एक फेस्बुक पेज भी है, उसे चेक कर लीजेगा, वहाँ काफे रिटिन रेसिपीज होती हैं, अपने कमेंट्स में, अपनी राय का इस हर जरूर किया कीजे, मुझे अपनी दौहों मियाद रखिए, अल्ला हाफिज